हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नुपुर आई लव GARDENING से और आज मैं आपको बताने वाली हूँ chiku ka plant के बारे में। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा chiku ka plant है। ये देखिए, इस पे छोटे पे ही काफ़ी सारे चीकू आ गए हैं। तो आज मैं आपको इसके बारे में जानकारी दूंगी कि किस तरह से इसकी देखभाल करनी चाहिए। पर फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपको बोलना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें ताकि मुझे पता चल सके कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रहे हैं और मैं इसी तरह आपके लिए नए नए वीडियोस बनाती रहूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा chiku ka plant है और इस पे देखिए ये छोटी-छोटी कलियां भी बन रही हैं और नीचे देखिए काफ़ी सारे इसमें चीकू भी लगे हुए हैं। मैं आपको क्लोज से दिखाती हूँ। ये देखिए, इस पे भी पूरी तरीके से ये प्लांट जो है धीरे-धीरे चीकू से भर जाएगा। और इसमें, अ, अक्टूबर से नवंबर और फरवरी से मार्च के बीच में जो है इसमें, अ, चीकू जो है वो आते हैं। आप chiku ka plant जब भी लगाएं तो आप कोशिश करें कि आप हमेशा इसका ग्राफ्टेड प्लांट लें। अगर आप मार्केट से ख़रीद के लगा रहे हैं तो आप इसका ग्राफ्टेड प्लांट ही लें, क्योंकि ग्राफ्टेड प्लांट में जो है आपका प्लांट लगाने के एक से डेढ़ साल में ही जो है फ्रूट आने लगते हैं। और हमेशा ध्यान रखें, ये देखिए जैसे इसकी ये ग्राफ्ट है, यहाँ से इसकी कलम लगाई गई थी इसमें, तो इसको हमेशा मिट्टी से थोड़ा ऊपर रखें, क्योंकि अगर आप इसे मिट्टी के अंदर दबा देंगे तो इसमें जो है बहुत ही जल्दी जो है वो दीमक लग जाती है या कोई भी फंगस लग जाएगी, ये बहुत ही जल्दी प्लांट को ख़राब कर देगी। तो आप हमेशा कोशिश करें कि उसे जो है थोड़ा ऊपर रखें। आप अगर सीड से ग्रो करते हैं तो उसमें भी फ्रूट आएंगे, बट फ्रूट आने में इसमें कम से कम छः से सात साल लग जाते हैं। ग्राफ्टेड प्लांट का यही फ़ायदा होता है कि आपको वो तुरंत, आपको बोने के तुरंत एक से डेढ़ साल के अंदर ही वो फ्रूट देने लगता है। और chiku ka plant आप जब भी, अ, ज़मीन में लगाएं तो एक बात का ध्यान रखें कि कम से कम छः से आठ इंच गहरा गड्ढा खोदें और उसी में इसको लगाएं। और लगाने से पहले एक बात का ध्यान रखें कि अच्छे से जो आप, अ, सॉइल उसमें गड्ढे में भरेंगे उसमें अच्छे से खाद मिला दें, क्योंकि ये जो है प्लांट अच्छी सॉइल में ग्रो करता है, यानी कि इसके लिए जो है वो हल्की रेतीली और जो काली मिट्टी टाइप होती है जिसमें काफ़ी सारी खाद रहती है, उस, उस मिट्टी में ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। तो आप इसको जब भी बोएँ, अ, गमले में बोएँ चाहे या आप ज़मीन में बोएँ, तो अच्छे से उसमें खाद मिक्स कर लें। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप chiku ka plant की बोनसाई भी बना सकते हैं। इसे बोनसाई के रूप में भी अच्छे से ग्रो किया जा सकता है। ये बोनसाई के रूप में बहुत सुंदर लगता है क्योंकि इसके फ्लावर भी, अ, काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं और इसमें बड़े-बड़े फ्रूट्स लटके हुए बहुत सुंदर लगते हैं। इसके अलावा आप इसे घर में पॉट में भी लगा सकते हैं और ये पॉट में भी काफ़ी अच्छे से फ्रूट देता है और काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है। chiku ka plant में एक बात का और ध्यान देना चाहिए कि उसमें जो है वाटर रेगुलर लगाएं। ये देखिए, देखिए छोटे-छोटे चीकू बन रहे हैं, मैं ये आपको दिखाती हूँ। इसमें देखिए कलियाँ काफ़ी सारी बनी है। तो अगर आप इसमें रेगुलर वाटर नहीं देंगे तो ये प्लांट जो है बहुत अच्छे से ग्रो नहीं करता, इतने अच्छे से फ्रूट भी नहीं आते इस पर और अगर आपके प्लांट में, चीकू के प्लांट में आ, मतलब कोई प्रॉब्लम हो रही है या आ, बहुत ज़्यादा कम फ्रूट आ रहे हैं या फ्रूट के जो बंच हैं वो बनते हैं और झड़ जाते हैं तो आप इसमें हल्की सी बोरोन की खाद जो है वो लगा सकते हैं। उससे इसमें अगर कोई इन्फेक्शन होगा तो वो दूर हो जाएगा। chiku ka plant लगाते टाइम फ्रेंड्स एक बात का और ध्यान रखें कि जब भी आप इसमें खाद लगाएँ चीकू का जो वो स्टेम है जो आपका ग्राफ्टेड वाला हिस्सा है उससे थोड़ी दूरी पे लगाएँ, कम से कम तीन से चार इंच इसके तने से दूर पे खाद लगाएँ और हर पंद्रह से बीस दिन में इसमें खाद लगाएँ, तभी आपका प्लांट जो है वो अच्छे से फ्रूट देगा। अदरवाइज़ बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हमारे प्लांट पे फ्रूट बने थे बट वो झड़ गए। तो या तो आप उसे पानी बहुत कम दे रहे हैं या खाद की कमी, क्योंकि chiku ka plant जो है वो अच्छी सॉइल में ही आपको फ्रूट देगा, अदरवाइज़ वो फ्रूट नहीं देता है। और फ्रेंड्स जब आपके चीकू के प्लांट में फ्लावर बन जाएँ या उसमें फ्रूट बन जाए, उसके बाद भी आपको इसका ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि चीकू के प्लांट में ये बहुत आम बात है कि इसमें फ्लावर बन जाते हैं या फ्रूट बन जाते हैं। उसके बाद अगर आप इसका ख्याल नहीं रखते, यानी कि इसे वाटरिंग नहीं ठीक से करते या इसमें ठीक से खाद नहीं लगाते, तो इसके फ्लावर या फ्रूट जो हैं बहुत ही कॉमन है कि झड़ जाते हैं। तो आपको फ्लावर या फ्रूट आने के बाद भी इसका ख़ास ख्याल रखना है। इसके अलावा फ्रेंड्स चीकू के प्लांट में मैंने डिसीज़ेज़ और पेस्ट के अटैक में मेली बग्स का अटैक देखा है। तो आप मेली बग्स के लिए सोप वाटर या सिंपल वाटर का स्प्रे का यूज़ करें, उससे मेली बग्स बहुत ही इजीली रिमूव हो जाते हैं। मैंने आपको एक वीडियो अलग से डाला हुआ है किस तरह से मेली बग्स वाटर से रिमूव कर सकते हैं आप। और इसके अलावा मैंने इसमें स्केल्स का अटैक देखा है, तो स्केल्स के लिए आपको हॉर्टिकल्चर ऑयल्स का यूज़ करना होगा। आप हर पंद्रह से बीस दिन में आप इसमें हॉर्टिकल्चर ऑयल्स का यूज़ करें अगर आपको स्केल्स की प्रॉब्लम लग रही है। अदरवाइज़ आप अपने प्लांट्स में मंथ में एक बार इस हॉर्टिकल्चर ऑयल्स का यूज़ कर लें तो स्केल्स की प्रॉब्लम कभी होती ही नहीं है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी जानकारी चीकू के प्लांट के बारे में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ उसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को शेयर करें। और अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए हो प्लांट से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे बिल्कुल पूछ सकते हैं। और अगर आप मेरी वीडियो इसी तरह लगातार देखना चाहते हैं तो बेल आइकॉन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें।